जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के सभी शिक्षकों और कर्मचारियों के एजुकेशनल और अदर डॉक्यूमेंट्स को मानव संपदा पोर्टल पर अपलोड करने की जो लास्ट डेट है, उसे 31 जुलाई 2020 से बढ़ाकर 17 अगस्त 2020 कर दिया गया था। लेकिन अभी भी काफ़ी शिक्षक साथियों और कर्मचारियों ने अपना जो डॉक्यूमेंट्स है, उसे मानव संपदा पोर्टल पर अपलोड नहीं किया है। अतः इस डेट को 17 अगस्त 2020 से बढ़ाकर 31 अगस्त 2020 कर दिया गया है। उपरोक्त विषय के संदर्भ में बेसिक शिक्षा निदेशक जी का पत्र भी जिला के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को लिखा गया है। आप देख सकते हैं ये पत्र 17 अगस्त 2020 का है। पत्र का विषय है मानव संपदा पोर्टल पर विभाग के शिक्षकों तथा कर्मियों का शैक्षिक अभिलेख ऑनलाइन अपलोड कराए जाने के संबंध में। इस पत्र में आगे लिखा गया है कि महोदय, उसके बाद सभी पत्रांक संख्याएँ हैं जब जब यह आदेश हुआ था। इस पत्र में आगे लिखा गया है कि दिनांक 31 जुलाई 2020 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा मानव संपदा पोर्टल पर दिनांक 17 अगस्त 2020 तक विद्यालयों के संबंधित शिक्षकों को ब्लॉक स्तर पर उपस्थित होकर अथवा स्वयं लॉगिन कर अपना सेवा विवरण चेक कराकर यदि त्रुटि है तो गूगल फॉर्म के अनुसार निराकरण कराए जाने के निर्देश दिए गए थे। उक्त के क्रम में मानव संपदा पोर्टल पर डाटा से संबंधित जनपदवार प्रगति के अनुसार अद्यतन कार्य पूर्ण नहीं हुआ है। इसी क्रम में आपको जनपद के सभी शिक्षकों द्वारा अपने शैक्षिक अभिलेख, हाई स्कूल का अंक पत्र प्रमाण पत्र, इंटर का अंक पत्र प्रमाण पत्र, स्नातक का अंक पत्र प्रमाण पत्र, बीएड का अंक पत्र प्रमाण पत्र, बीटीसी का प्रमाण पत्र का सत्यापन कराते हुए मानव संपदा पोर्टल पर अपलोड नहीं कराया गया को निर्देशित किया गया था। उपयुक्त कार्य दिनांक 17 अगस्त 2020 तक प्रत्येक दशा में पूर्ण कराना सुनिश्चित करें। माननीय बेसिक शिक्षा निदेशक जी का जो पत्र 31 जुलाई 2020 को सभी जिला के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को लिखा गया था, जिसमें जो लास्ट डेट है उसे 31 जुलाई 2020 से बढ़ाकर 17 अगस्त 2020 किया गया था। उसमें यह आदेश दिया गया था कि जिन भी शिक्षक और कर्मचारियों का जो सेवा विवरण है, अगर वो संशोधित न हुआ हो, इसके साथ ही साथ high school, inter, graduation, post graduation, BEd के अंक पत्र प्रमाण पत्र, उसके साथ ही साथ बीटीसी का प्रमाण पत्र अगर मानव संपदा पोर्टल पर अपलोड न हुआ हो तो उसे 17 अगस्त 2020 तक किसी भी हाल में अवश्य पूर्ण करवा लें और सभी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करवा लें। इसमें आगे लिखा गया है कि इसके लिए यह आवश्यक है कि संलग्न सूची के अनुसार जनपद के समस्त शिक्षकों को सूचित करें कि सभी शिक्षक मानव संपदा पोर्टल पर अपने शैक्षिक अभिलेख चेक कर अपलोड करा लें। इसके लिए यह भी निर्देशित किया गया था कि जिन भी शिक्षक और कर्मचारियों का सेवा विवरण चेक न हुआ हो और डॉक्यूमेंट्स अपलोड न हुए हों, उनकी एक सूची तैयार करें, जिस सूची के माध्यम से उन्हें निर्देशित करें कि आप अपना सेवा विवरण चेक कराकर मानव संपदा पोर्टल पर अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करवा लें। इस पत्र में आगे लिखा गया है, यदि 17 अगस्त 2020 के पश्चात जनपद के किसी शिक्षक का मानव संपदा पोर्टल पर शैक्षिक अभिलेख ऑब्लिक डाटा अपलोड या सत्यापन से छूट जाता है तो उसके लिए संबंधित शिक्षक के साथ साथ संबंधित ब्लॉक के खंड शिक्षा अधिकारी भी उत्तरदायी होंगे तथा उस स्थिति में संबंधित शिक्षक के साथ साथ संबंधित खंड शिक्षा अधिकारी का वेतन भी अवरुद्ध करते हुए अनुशासनिक कार्यवाही संस्थित की जाएगी। इसमें आगे लिखा गया है कि लेकिन दिनांक 17 अगस्त 2020 तक जनपद के सभी शिक्षकों तथा कर्मचारियों के शैक्षिक अभिलेख ऑनलाइन अपलोड नहीं हुए हैं। यह स्थिति अत्यंत खेदजनक है। लेकिन करंट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अभी भी 17 अगस्त 2020 तक जो शिक्षकों और कर्मचारियों के जो शैक्षिक अभिलेख मानव संपदा पोर्टल पर अपलोड करने का जो कार्य था, वो अभी भी पूर्ण नहीं हुआ है, जिसके संदर्भ में माननीय बेसिक शिक्षा निदेशक जी ने कहा है, यह अत्यंत खेदजनक है। इस पत्र में आगे लिखा गया है कि आपको पुनः निर्देशित किया जाता है कि उपयुक्त कार्य दिनांक 31 अगस्त 2020 तक प्रत्येक दशा में पूर्ण कराना सुनिश्चित करें। उक्त तिथि के पश्चात मानव संपदा पोर्टल लॉक कर दिया जाएगा। इसके लिए यह आवश्यक है कि संलग्न सूची के अनुसार जनपद के समस्त शिक्षकों को यह सूचित करें कि सभी शिक्षक मानव संपदा पोर्टल पर अपने शैक्षिक अभिलेख चेक कर अपलोड करा लें। यदि दिनांक 31 अगस्त 2020 के पश्चात जनपद के किसी शिक्षक का मानव संपदा पोर्टल पर शैक्षिक अभिलेख ऑब्लिक डाटा अपलोड का या सत्यापन से छूट जाता है तो उसके लिए संबंधित शिक्षक के साथ साथ संबंधित ब्लॉक के खंड शिक्षा अधिकारी भी उत्तरदायी होंगे तथा उस स्थिति में संबंधित शिक्षक के साथ साथ संबंधित खंड शिक्षा अधिकारी का वेतन आहरित न किया जाए और उस स्थिति में संबंधित शिक्षक के साथ साथ संबंधित खंड शिक्षा अधिकारी के विरुद्ध अनुशासनिक कार्रवाई संस्थित की जाएगी। उक्त निर्देश का कड़ाई से अनुपालन करते हुए कृत कार्यवाही से इस कार्यालय को भी अवगत कराएँ। तो अंत में यही निर्देश है कि मानव संपदा पोर्टल पर एजुकेशनल और अदर Documents को जो अपलोड करने की लास्ट डेट है, उसे बढ़ाकर 31 अगस्त 2020 कर दिया गया है। अगर उक्त तिथि तक भी किसी शिक्षक और कर्मचारी का जो डॉक्यूमेंट है वो मानव संपदा पोर्टल पर अपलोड नहीं होता है तो उस शिक्षक के साथ ही साथ संबंधित ब्लॉक के जो खंड शिक्षा अधिकारी हैं वो भी जिम्मेदार होंगे और शिक्षक के साथ साथ उनका भी वेतन अवरुद्ध कर दिया जाएगा। इसके लिए यह निर्देशित किया गया है कि जिन भी शिक्षक और कर्मचारियों का Documents मानव संपदा पोर्टल पर अपलोड नहीं हुआ है, उनकी एक सूची बनाई जाए। उस सूची के हिसाब से संबंधित शिक्षक को सूचित किया जाए कि यह कार्य शीघ्र अतिशीघ्र पूर्ण करा लें। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी आपको दी गई होगी वो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि विभाग से संबंधित जो और इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं वो आपको समय से मिलती रहें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।